Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
सीजेआई एन वी रमन्ना ने मीडिया द्वारा चलाए जा रहे कंगारू कोर्ट्स पर चिंता जाहिर की है। उनके मुताबिक मीडिया ऐसे मुद्दों पर डिबेट्स करा रही है जिन्हें सुलझाना अनुभवी जजों के लिए भी मुश्किल होता है। मीडिया कोर्ट्स में पेंडिंग केसेस की biased and agenda driven debates कराती है, जो कि जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को इम्पैक्ट कर सकती है। उन्होंने न्यायपालिका को संविधान में जीवन देने वाला निकाय बताया। न्यायपालिका द्वारा कार्यपालिका और विधायिका के कार्यों को रिव्यू किया जाना संविधान का इंटीग्रल पार्ट है। गौरतलब है कि कंगारू कोर्ट से मतलब ऐसे अनऑथराइज्ड कोर्ट या लीगल प्रोसीडिंग से है जिसमें प्रोसीजर से संबंधित अधिकारों को दरकिनार कर दिया जाता है। साथ ही आउटकम भी पहले से डिसाइड होता है। कई बार कंगारू कोर्ट्स शब्द का प्रयोग ऑथराइज्ड कोर्ट और लीगल प्रोसीडिंग के लिए किया जाता है, जहां पर जजेस पार्शियल हों या बहुत ज़्यादा प्रेस कवरेज करके मामले को एकतरफा कर दिया गया हो। आपको बता दें कि भारतीय संविधान में यूनिफाइड सिंगल जुडिशियरी की व्यवस्था है। इसे भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। इसमें शीर्ष यानी टॉप पर सुप्रीम कोर्ट और इसके अधीन हाई कोर्ट्स आते हैं। हाई कोर्ट्स के तहत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स का प्रावधान है। National Centre for Coastal Research के मुताबिक चेन्नई के बीचेस पर डायटम थालासियोसीरा के चलते बायोलुमिनेसेंट की घटना देखी जा रही है। दरअसल डायटम थालासियोसीरा एक प्लैंकटन है जो कि तेज बारिश के चलते खूब फलते फूलते हैं। समुद्र की लहरें इस यूनिसेल्यूलर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को डिस्टर्ब करती हैं, जिससे ये लाइट एमिट करते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक बारिश के चलते महासागरों में न्यूट्रिएंट्स की खूब मौजूदगी होती है, जिससे ये प्लैंकटन भी ब्लूम करते हैं। इसके अलावा अन्य पर्यावरण कारकों में विंड स्पीड का कम होना, पर्यावरणीय तापमान का कम होना, तेज बारिश और समुद्र की सतह के तापमान का कम होना माना जा रहा है। आपको बता दें कि बायोलुमिनेसेंस से मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म के लाइट एमिट करने की प्रॉपर्टी से है। फंजाई, बैक्टीरिया, मरीन एनिमल्स और प्लांट्स इस प्रॉपर्टी को दिखाते हैं। हालांकि ये प्रॉपर्टी उथले पानी में रहने वाले जीवों के मुकाबले गहरे पानी में रहने वाले जीवों में ज़्यादा पाई जाती है। ये फिनोमेना भारत में दिखना आम नहीं है, लेकिन दुनिया में ऐसे कई प्रसिद्ध टूरिस्ट स्पॉट हैं जो इस फिनोमेना के लिए ही जाने जाते हैं।
द्रौपदी मुर्मू ने पंद्रहवें राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ले ली है। उन्होंने देश के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना से शपथ ली। वे देश की पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी हैं। इस पद पर पहुंचने के साथ उनके नाम कई रिकॉर्ड दर्ज हुए हैं। वे देश की पहली राष्ट्रपति हैं जिनका जन्म आज़ाद भारत में हुआ। साथ ही वे सबसे कम उम्र में भारत की राष्ट्रपति बनने का रिकॉर्ड अपने नाम कर ली हैं। गौरतलब है कि राष्ट्रपति की शपथ का जिक्र संविधान के अनुच्छेद 60 में किया गया है। राष्ट्रपति को शपथ भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलवाई जाती है। मुख्य न्यायाधीश की गैर मौजूदगी में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज शपथ दिलाते हैं। हर राष्ट्रपति और राष्ट्रपति के तौर पर काम करने वाले व्यक्ति को ये शपथ लेनी होती है। भारत के राष्ट्रपति की शपथ इस तरह है: मैं श्रद्धापूर्वक राष्ट्रपति पद का पालन करूंगा या करूंगी, संविधान और विधि को प्रिजर्व, प्रोटेक्ट और डिफेंड करूंगा या करूंगी, भारत के लोगों की सेवा और कल्याण में खुद को डिवोट करूंगा या करूंगी। भारत के संविधान की तीसरी अनुसूची में देश के अन्य प्रमुख प्राधिकारियों की शपथ का वर्णन है, लेकिन राष्ट्रपति का नहीं। 25 July को हर साल आईवीएफ डे मनाया जाता है। आईवीएफ यानी in vitro fertilization assisted reproductive technology का एक प्रकार है, जो कि इनफर्टिलिटी की समस्या से निपटने का एक तरीका है। इसमें मेडिसिन और सर्जिकल तरीकों का प्रयोग करके एग को फर्टिलाइज किया जा सकता है। साथ ही फर्टिलाइज एग को यूट्रस में इम्प्लांट किया जाता है। इनफर्टिलिटी रिप्रोडक्टिव सिस्टम की एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें प्राकृतिक तरीके से चाइल्ड को कंसीव नहीं किया जा सकता। आपको बता दें कि भारत में फर्टिलिटी रेट में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। National family health study survey के मुताबिक भारत में टीएफआर यानी टोटल फर्टिलिटी रेट 2.1 है, जो कि अभी तक की सबसे कम दर है। अर्नस्ट एंड यंग की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में 27.5 मिलियन मैरिज कपल इनफर्टिलिटी से प्रभावित हैं। ये आंकड़ा कुल मैरिड कपल्स का 10 से 15 फीसदी है। विशेषज्ञों के मुताबिक मोटापा और डायबिटीज कपल्स में इनफर्टिलिटी को बढ़ाते हैं। मोटापे के चलते महिलाओं का मेंस्ट्रुअल साइकिल प्रभावित होता है, जिससे इनफर्टिलिटी की समस्या होती है। वहीं पुरुषों में मोटापा लो स्पर्म काउंट के लिए जिम्मेदार होता है। भारत की पांच वेटलैंड्स को रामसर साइट्स का दर्जा मिला है। इस तरह कुल रामसर साइट्स की संख्या उनचास से बढ़कर चौवन हो गई है। इनमें तमिलनाडु से Karikili bird sanctuary, Pallikaranai marsh reserve forest और पिचावरम मैंग्रोव शामिल हैं। वहीं मिजोरम से पाला वेटलैंड और मध्य प्रदेश से सांख्य सागर को शामिल किया गया है। इससे पहले फरवरी 2022 में वर्ल्ड वेटलैंड डे के मौके पर दो वेटलैंड्स को इस सूची में शामिल किया गया था। इसमें गुजरात से खिजरिया वन्यजीव अभयारण्य और उत्तर प्रदेश से बखीरा वन्यजीव अभयारण्य को शामिल किया गया था। भारत में ओडिशा स्थित चिल्का लेक को सबसे पहले रामसर साइट का दर्जा दिया गया है। वेटलैंड्स या आर्द्र भूमि में स्वैम्प्स, मार्शेज।
Billabongs, lakes, salt marshes, mud flats, mangroves, coral reefs, fens, peat bogs को शामिल किया जाता है। इसके अलावा वाटर बॉडीज जो चाहे प्राकृतिक हो या फिर आर्टिफिशियल, परमानेंट हो या टेम्पोररी, इन सभी को शामिल किया जाता है। इनमें पानी Static या फ्लोइंग और फ्रेश, ब्रैकिश और सेलाइन भी हो सकता है। साथ ही इनलैंड रिवर्स और लो टाइड पर 6 मीटर तक मरीन वाटर को भी इसमें शामिल किया जा सकता है। The convention on wetlands of international importance को रामसर कन्वेंशन के नाम से जाना जाता है। दरअसल यह कन्वेंशन ईरान के रामसर शहर के नाम पर रखा गया है, जहां इस ट्रीटी पर साल 1971 में हस्ताक्षर किए गए थे। इसके तहत जो क्षेत्र संरक्षण के लिए चुने जाते हैं उन्हें रामसर साइट के नाम से जाना जाता है। इस कन्वेंशन का मकसद पूरी दुनिया की वेटलैंड्स को बेहतर प्रबंधन के जरिए सुरक्षित करना है। आपको बता दें कि मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत एक ऐसा रजिस्टर है जिनमें उन वेटलैंड्स का जिक्र होता है जिनकी इकोलॉजी में किसी तकनीकी विकास, प्रदूषण और मानवीय हस्तक्षेप के चलते परिवर्तन हो गया है या हो रहा है या होने की संभावना है। वर्तमान में भारत से मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान और मणिपुर की लोकटक लेक शामिल है। 26 July को कारगिल दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन देश कारगिल वॉर में शहीद हुए और वीरता से लड़े अपने सैनिकों को याद करता है। गौरतलब है कि कारगिल वॉर साल 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था। इंडियन आर्मी ने इस दौरान ऑपरेशन विजय चलाया था, जिससे कारगिल में स्थित टाइगर हिल को रिकैप्चर किया जा सके। कारगिल की लड़ाई 16,000 फीट की ऊंचाई पर लड़ी गई थी। इस दौरान भारतीय वायुसेना द्वारा ऑपरेशन सफ़ेद सागर चलाया गया था। उस वक्त भारत में अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे और पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज शरीफ थे। पाकिस्तान ने फरवरी 1999 में हुए लाहौर डिक्लेरेशन को तोड़ा था। 14 July को तत्कालीन पीएम अटल बिहारी वाजपेयी जी ने ऑपरेशन विजय को सफल घोषित किया था। वहीं 26 July को कारगिल वॉर को आधिकारिक तौर पर समाप्त घोषित किया गया था। आपको बता दें कि 31 अक्टूबर 2019 को लद्दाख के यूटी बनने के बाद कारगिल लद्दाख का एक जिला बन गया है। गुजरात में लंपी स्किन डिजीज के चलते 1500 के करीब गाय और भैंसों की जान चली गई है। 14 जिलों में फैल चुके इस संक्रमण के चलते पशुपालक समुदाय में हड़कंप मच गया है। इस बीमारी में गाय और भैंस के शरीर पर लंप हो जाते हैं, जो कि बड़े घाव में तब्दील होकर उनकी हेल्थ को इफेक्ट करते हैं। इस बीमारी का फैलाव मक्खी, मच्छर, लाइस और वैस्प के मवेशियों के डायरेक्ट संपर्क में आने पर होता है।
इस संक्रामक बीमारी के लिए पॉक्सविराडे वायरस जिम्मेदार होता है। Lumpy skin disease virus LSDV, sheep pox virus SPPV और गोट पॉक्स वायरस जीटीपीवी मिलकर कैप्रीपॉक्स वायरस जीनस बनाते हैं, जो कि पॉक्स विराडाई फैमिली का हिस्सा है। यह संक्रमण उच्च तापमान और उच्च आर्द्रता वाले क्षेत्रों से संबंधित है। इसके अलावा संक्रमित खाना या पानी से भी मवेशी इस रोग से इन्फेक्टेड हो सकते हैं। इसके चलते मवेशियों में बुखार, दुग्ध उत्पादन में कमी और खाने में कठिनाई होती है, जिससे स्वास्थ्य पर खराब प्रभाव के चलते मवेशियों की मौत हो जाती है। इस बीमारी को रोकने के लिए वैक्सीनेशन ही सबसे प्रभावी तरीका है। भारत में सबसे पहले इसका आउटब्रेक साल 2019 में वेस्ट बंगाल में हुआ था। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक इस बीमारी की मॉर्टेलिटी रेट 10 फीसदी से कम है। कुवैत के नए प्रधानमंत्री Sheikh Ahmad Nawaf Al Ahmad Al Sabah बने हैं। दरअसल देश के पूर्व PM Sheikh Sabah Al Khaled Hamad Al Sabah के इस्तीफे के बाद नए प्रधानमंत्री की नियुक्ति की गई है। कुवैत मिडिल ईस्ट में अरेबियन पेनिनसुला में स्थित एक देश है। यह पर्शियन गल्फ के उत्तर पश्चिमी हिस्से से सीमा साझा करता है। कुवैत की सीमा इराक और सऊदी अरब से लगी हुई है। यह ईरान के साथ मरीन बॉर्डर साझा करता है। कुवैत की राजधानी कुवैत सिटी है। यह जीसीसी यानी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का मेंबर है। गौरतलब है कि साल 2020 के आंकड़ों के मुताबिक कुवैत की साढ़े चार मिलियन जनसंख्या में से केवल एक तिहाई हिस्सा ही कुवैती नेशनल्स का है। बाकी जनसंख्या विदेश से आए हुए लोगों की है। इनमें भी सबसे बड़ा हिस्सा भारतीयों का है। सुप्रीम कोर्ट ने पीएमएलए यानी prevention of money laundering act से संबंधित एक बड़ा फैसला लेते हुए इस एक्ट के प्रावधानों को चुनौती देने वाली याचिकाएं खारिज कर दी हैं। इस तरह ईडी को मिली शक्तियों को कायम रखा गया है। कोर्ट ने साफ किया कि ईडी को गिरफ्तारी के लिए आधार बताने की ज़रूरत नहीं है। ईडी की गिरफ्तारी, जब्ती और तलाशी से जुड़ी शक्तियां जस की तस रहेंगी। गौरतलब है कि ईडी यानी डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट वित्त मंत्रालय के तहत एक एजेंसी है जो कि मनी लॉन्ड्रिंग और फॉरेन एक्सचेंज से जुड़े कानूनों के उल्लंघन की जांच करती है। यह देश में the prevention of money laundering act, the foreign exchange management act 1999 और the fugitive economic offenders act 2018 को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। मनी लॉन्ड्रिंग से मतलब रुपयों की हेराफेरी से होता है। इसमें अवैध तरीके से कमाए गए रुपयों को वाइट मनी में बदला जाता है। मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने और उससे जुड़ी संपत्ति को जब्त करने और संबंधित अन्य मामलों के लिए ही पीएमएलए एक्ट लाया गया था। ईडी को इस एक्ट के जरिए ब्लैक मनी से अर्जित संपत्ति का पता लगाने और उसे जब्त करने के अलावा अपराधियों के खिलाफ मुकदमा चलाने की जिम्मेदारी दी गई है। कोर्ट में दायर याचिका में इन्हीं शक्तियों को चुनौती दी गई थी कि ये फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन करती हैं।
बारिश के दिनों में नालों का पानी सीधे समुद्र में जाकर उसे पॉल्यूट करता है। इस समस्या को रोकने के लिए बीएमसी यानी बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने आईआईटी बॉम्बे के साथ मिलकर एक प्लान बनाया है। एन ट्रीट टेक्नोलॉजी के जरिए इस पानी का इन सीटू ट्रीटमेंट किया जाएगा। ये एक सेवन स्टेज प्रोसेस है। इसमें स्क्रीन, गेट्स, सिल्ट ट्रैप्स और फिल्टरेशन के कोकोनट फाइबर का यूज़ किया जाता है। डिसइंफेक्शन के तौर पर सोडियम हाइपोक्लोराइड का उपयोग किया जाता है। गौरतलब है कि N treat technology sewage treatment के लिए एक प्राकृतिक और इन्वायरमेंट फ्रेंडली तरीका है। इसे नाले के चैनल के पास ही यूज़ किया जा सकता है, इसलिए अलग से स्पेस की ज़रूरत नहीं होती। पहले स्टेज में स्क्रीनिंग के जरिए फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट्स मसलन प्लास्टिक कप्स, सैनिटरी नैपकिन्स आदि को फिल्टर किया जाएगा। दूसरे स्टेज में सिल्ट ट्रैप तैयार करके सेडिमेंट्स को रोका जाएगा। इसके बाद कोकोनट फाइबर से बायो जोन्स तैयार किए जाएंगे, जो कि ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करने में मददगार होगा। इसके अलावा फ्लोटिंग वेटलैंड्स के जरिए ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स को रोकने की बात की गई है। फाइनल स्टेज में डिसइंफेक्शन के जरिए सोडियम हाइपोक्लोराइड का यूज किया जाएगा। राज्यसभा से 19 सांसदों को निलंबित किया गया है। दरअसल तृणमूल कांग्रेस के नेता डेरेक ओ ब्रायन ने एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि सरकार ने संसद को डीप डार्क चैम्बर में तब्दील कर दिया है। इसके बाद विभिन्न राजनीतिक दलों से 19 सांसदों को अनियंत्रित व्यवहार के चलते निलंबित किया गया है। गौरतलब है कि संसद में प्रिजाइडिंग ऑफिसर का कर्तव्य होता है कि सदन में व्यवस्था को बनाए रखे, जिससे सदन की कार्यवाही स्मूथली हो सके। लोकसभा में ये जिम्मेदारी लोकसभा स्पीकर और राज्यसभा में सभापति के पास होती है। आपको बता दें कि rules of procedure and conduct of business के रूल 373 के मुताबिक यदि स्पीकर को लगता है कि किसी सदस्य का व्यवहार व्यवस्था के मुताबिक नहीं है तो वह उसे तत्काल सदन से हटने का आदेश दे सकते हैं। ऐसे सदस्य को सदन से तुरंत हटना होगा। ऐसे ही राज्यसभा में रूल 256 के मुताबिक यदि कोई सदस्य सभापति की अवहेलना करता है या जानबूझकर नियमों की अनदेखी करता है तो ऐसी स्थिति में सदन सदस्य को सस्पेंड करने के लिए प्रस्ताव ला सकता है, जो कि सदन की बची हुई अवधि के लिए लागू होगा। संसद में एक आचार समिति भी होती है। लोकसभा में इसका गठन 1997 में और राज्यसभा में साल 2000 में किया गया था। समिति संसद के सदस्यों के लिए आचार संहिता लागू करवाती है। यह समिति सदस्यों के खराब व्यवहार के मामलों की जांच करती है, साथ ही इसके खिलाफ एक्शन के लिए सिफारिश भी करती है।
भारत ने यूनाइटेड नेशंस में आयोजित हुई क्वेश्चंस ऑफ पैलेस्टाइन की डिबेट पर आई टू यू टू की महत्ता से रूबरू करवाया। दरअसल यूएन में भारत के परमानेंट मिशन के एम्बेसडर आर रविंद्रन ने इस डिबेट के दौरान मिडिल ईस्ट में शांति और समृद्धि के लिए भारत के प्रयासों पर बात की। साथ ही इजरायल और फिलिस्तीन के मुद्दे पर टू स्टेट सॉल्यूशन की बात भी की। दोनों के बीच विवादों को सुलझाने के लिए सबसे बेहतर तरीका डायरेक्ट पीस नेगोशिएशंस को ही बताया गया। टू स्टेट सॉल्यूशन से मतलब एक ऐसी व्यवस्था से है जिसमें इजरायल और फिलिस्तीन दोनों ही एक ही क्षेत्र में एक साथ को एग्जिस्ट करेंगे। गौरतलब है कि फिलिस्तीन पश्चिमी एशिया में स्थित एक विवादित क्षेत्र है। विवादित क्षेत्र से मतलब इस पर वैश्विक समाज की एक राय नहीं है। यह दो भागों में बटा हुआ है। भूमध्य सागर के तट से लगा वेस्ट बैंक और पूर्व की तरफ स्थित गाजा पट्टी भी इसी का हिस्सा माना जाता है। वहीं आई टू ई टू की बात करें तो इससे मतलब इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएसए से है। आई टू ई टू समूह का विचार साल 2021 में इन देशों के विदेश मंत्रियों की मुलाकात के दौरान आया था। 14 July 2022 को इस समूह का पहला सम्मेलन वर्चुअली आयोजित किया गया। चारों देशों ने छह मुख्य क्षेत्रों मसलन water, energy, transport, space, health and food security में निवेश पर सहमति जाहिर की है। इसमें मिडिल ईस्ट क्षेत्र में निवेश बढ़ेगा, जो कि रोजगार और आर्थिक समृद्धि को बढ़ावा देगा। आइए खबरों की विस्तार से बात करते हैं। 28 July को हर साल विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। साल 2022 की थीम हेपेटाइटिस कांट वेट रखी गई है। हेपेटाइटिस लीवर का इन्फ्लेशन होता है। यह वायरस से होने वाला इन्फेक्शन है। ये वायरस पांच तरह के होते हैं, ए, बी, सी, डी और ई। इसमें हेपेटाइटिस ए और बी दोनों के लिए वैक्सीन मौजूद, लेकिन सी के लिए नहीं है। हेपेटाइटिस डी के लिए भी वैक्सीन मौजूद नहीं है, लेकिन ये उन्हीं लोगों को होता है जो हेपेटाइटिस बी से जूझ रहे होते हैं। आपको बता दें कि भारत सरकार ने 28 July 2018 को national viral hepatitis control programme launch किया था। यह वायरल हेपेटाइटिस के प्रिवेंशन और कंट्रोल के मकसद से लाया गया था। एस डी जी 3.3 में वायरल हेपेटाइटिस को साल 2030 तक खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के वैज्ञानिकों ने डीप सी माइनिंग के लिए दुनिया का पहला लोकोमोशन ट्रायल किया है। ये ट्रायल्स बावन सौ सत्तर मीटर की गहराई पर सेंट्रल इंडियन ओशन में किया गया था। दरअसल 27 July को पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय का 16वां स्थापना दिवस मनाया गया था। इसी मौके पर कैबिनेट मिनिस्टर श्री जितेंद्र सिंह जी ने वैज्ञानिकों को इस उपलब्धि पर बधाई दी है। इस दौरान उन्होंने fully automated buoy based coastal observation and water quality nowcasting system for the Indian Ocean भी लॉन्च किया। यह अपनी तरह की state of the art technology से बनी हुई पहली फैसिलिटी है। इसे हैदराबाद स्थित Indian National Centre for ओशन इंफॉर्मेशन सर्विसेज के द्वारा तैयार किया गया है। इस मौके पर climatological tables of observatories in India 1991-2020 भी लॉन्च किया गया, जिसका फायदा climatology, agriculture, geography, hydrology, biology, economics, ecology और इन्वायरमेंट से जुड़े विभिन्न हितधारक समूहों को मिलेगा। आपको बता दें कि पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के डीप ओशन मिशन को कैबिनेट ने जून 2021 में मंजूरी दी थी। भारत सरकार हील इन इंडिया को लॉन्च करने की तैयारी में है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के तहत heal in India and heal by India नाम का पोर्टल लॉन्च किया जाएगा। इसका मकसद देश में मेडिकल टूरिज्म को बढ़ावा देना है। ऐसी संभावना है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी इसे 15 अगस्त के अवसर पर लॉन्च करेंगे। इसे Ayushman Bharat digital health mission के तहत तैयार किया जा रहा है। इसमें हेल्थ प्रोफेशनल्स और हॉस्पिटल सर्विसेज की जानकारी रिपॉजिटरी में दर्ज की जाएगी, जिससे दूसरे देश के मरीजों को एक ही पोर्टल पर जानकारी हासिल हो सकेगी। साथ ही सरकार दूसरे देशों के मरीजों के लिए वीज़ा, लैंग्वेज जैसी सुविधाएं मुहैया कराएगी। गौरतलब है कि मेडिकल टूरिज्म को मेडिकल ट्रैवल, हेल्थ टूरिज्म और ग्लोबल हेल्थ केयर के नाम से भी जाना जाता है। ये एक तेज़ी से बढ़ता कॉन्सेप्ट है। इसमें लोग स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को पार करते हैं। भारत में मेडिकल टूरिज्म डेस्टिनेशन बनने की अपार संभावनाएं मौजूद हैं। जैसे भारत के अधिकांश डॉक्टर्स और सर्जन यूएसए और यूरोप जैसे विकसित देशों में ट्रेनिंग ले चुके होते हैं। इसके अलावा उनकी इंग्लिश लैंग्वेज की फ्लुएंसी भी अच्छी होती है। कई हॉस्पिटल्स में वैश्विक स्तर के डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट मौजूद हैं। विकसित देशों के मरीज अपने कम बजट में भी भारत में फर्स्ट क्लास सर्विसेज हासिल कर पाते हैं। अंगोला में एक माइनिंग के दौरान रेयर पिंक डायमंड मिला है। बताया जा रहा है कि 300 सालों में मिला यह सबसे बड़ा डायमंड है। इसे लूलो रोज नाम दिया गया है। यह देश की लूलो एलुवियल डायमंड माइन से हासिल हुआ है। यहाँ पर स्टोन्स रिवर बेड से माइन किए जाते हैं। ये माइन अंगोला के diamond rich Lunda Norte region में स्थित है। अंगोला अफ्रीका के पश्चिमी तट पर स्थित एक देश है। गौरतलब है कि अंगोला दुनिया के टॉप टेन डायमंड प्रोड्यूसर देशों में शामिल है। दुनिया में सबसे बड़ा डायमंड प्रोड्यूसर देश रूस है। भारत में मध्य प्रदेश का पन्ना जिला डायमंड के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। आपको बता दें कि डायमंड यानी हीरा कार्बन का एलोट्रॉप यानी अपर रूप होता है। डायमंड प्राकृतिक तौर पर सबसे कठोर तत्व के रूप में जाना जाता है। इसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई होता है। डायमंड में एक कार्बन परमाणु चार अन्य कार्बन परमाणुओं से बॉन्ड बनाता है। इस तरह इसमें एक थ्री डायमेंशनल शेप बनती है।
आइए न्यूज़ को विस्तार से समझते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के पहले इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज का शुभारंभ किया है। इसका शुभारंभ गुजरात की गिफ्ट यानी Gujarat international finance tech city में किया गया है। इसे आई आई बी एक्स यानी इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज नाम दिया गया है। आई आई बी एक्स में बुलियन एक्सचेंज और बुलियन क्लियरिंग कॉरपोरेशन शामिल होंगे। इसमें कीमती धातुएं मसलन गोल्ड और सिल्वर की ट्रेडिंग की जाएगी। बुलियन से मतलब उच्च शुद्धता वाले गोल्ड और सिल्वर के सिक्कों या बार से होता है। सेंट्रल बैंक्स और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स इन्हें रिजर्व के तौर पर रखते हैं। बुलियन एक्सचेंज की घोषणा 2020 के यूनियन बजट में की गई थी। आई आई बी ई एक्स के जरिए क्वालिफाइड ज्वेलर्स गोल्ड आयात कर सकेंगे। क्वालिफाइड ज्वेलर्स बनने के लिए शर्तें भी रखी गई हैं, जैसे कि नेटवर्थ न्यूनतम 25 करोड़ रुपए होनी चाहिए। इसके अलावा पिछले तीन वित्तीय वर्षों का एवरेज एनुअल टर्नओवर का 90 फीसदी कीमती धातुओं में डील करने का हो। आई आई बी ई एक्स का मकसद भारत को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में शुरुआत में प्राइस इन्फ्लुएंसर और फिर प्राइस सेटलर के तौर पर स्थापित करना है। हर साल 29 July को विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद इनके संरक्षण के लिए किए जा रहे प्रयासों को बढ़ावा देना है। बाघ इकोलॉजिकल बैलेंस बनाने में अहम भूमिका निभाते हैं। साल 2018 के आंकड़ों के मुताबिक भारत में बाघों की कुल संख्या उनतीस सौ सड़सठ है। भारत में बाघों की सबसे ज़्यादा संख्या मध्य प्रदेश में दर्ज की गई है। आपको बता दें कि 29 July 2010 को रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में इंटरनेशनल टाइगर समिट आयोजित की गई थी। इस मौके पर 13 टाइगर रेंज के देशों ने 2022 तक बाघों की कुल संख्या दोगुनी करने का संकल्प लिया था। इसे टी इंटू टू यानी टाइगर टाइम्स टू नाम दिया गया। इस दौरान की गई सेंट पीटर्सबर्ग घोषणा बाघ संरक्षण से संबंधित है। साल 2010 में वैश्विक स्तर पर बाघों की संख्या केवल 3200 हो गई थी। 13 टाइगर रेंज देशों में Bharat, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Vietnam, Myanmar, Laos, Cambodia, Thailand, Malaysia, Indonesia, चीन और रूस शामिल हैं। टी इंटू टू वैश्विक लक्ष्य को पूरा करने के लिए सी ए टी एस यानी कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड्स योजना को लागू किया जा रहा है। इसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा तैयार किया गया है। सी ए टी एस बाघ संरक्षण में काम कर रहे किसी क्षेत्र के लिए एक स्वैच्छिक योजना है। इसमें बाघों के संरक्षण के प्रबंधन के लिए सबसे बेहतर मानक निर्धारित किए जाते हैं। बाघ की दो सब स्पीसीज होती हैं, कॉन्टिनेंटल जो कि पैंथेरा टिग्रिस टिग्रिस कहलाते हैं और सुंडा जो कि पैंथेरा टिग्रिस सोंडाइका कहलाते हैं। इसका आई यू सी एन स्टेटस इंडेंजर्ड है।
साल 2022 में अर्थ ओवरशूट डे 28 July को मनाया गया। इस दिन से मतलब उस तारीख से है जब इंसानों द्वारा उन सभी बायोलॉजिकल रिसोर्सेज का उपयोग कर लिया जाता है जिन्हें पृथ्वी एक साल में रीजनरेट करती है। इस दिन की गणना करने के लिए पृथ्वी की बायो कैपेसिटी को ह्यूमैनिटी के इकोलॉजिकल फुटप्रिंट से डिवाइड किया जाता है। आउटकम को मल्टीप्लाई करके अर्थ ओवरशूट डे की डेट हासिल की जाती है। बायो कैपेसिटी से मतलब किसी शहर, क्षेत्र या देश की बायोलॉजिकली प्रोडक्टिव लैंड और सी एरियाज से होता है। इसमें forest lands, grazing lands, crop land, fishing grounds और बिल्डअप लैंड को भी शामिल किया जाता है। इकोलॉजिकल फुटप्रिंट में जनसंख्या की उन मांगों को शामिल किया जाता है जो प्लांट बेस्ड फूड और fibres products, livestock and fish products, timber and other forest products शहरी अवसंरचना के लिए जरूरी क्षेत्र से जुड़ी होती हैं। साथ ही जीवाश्म ईंधनों से होने वाले कार्बन एमिशन को एब्जॉर्ब करने के लिए जरूरी फॉरेस्ट को भी इसमें शामिल किया जाता है। 2021 में अर्थ ओवरशूट डे 30 July को मनाया गया था। वहीं साल 2020 में ये दिन 22 अगस्त को पड़ा था। कोविड के चलते लॉकडाउन से रिसोर्सेज की खपत में कमी आई थी। अर्थ ओवरशूट डे की अवधारणा सबसे पहले यूके के think tank New Economics Foundation के एंड्रयू सिम्स ने दी थी। आईआईटी मद्रास ने नीलेकणी सेंटर गठित किया है। इसे ए आई फॉर भारत सेंटर में भारतीय भाषाओं की तकनीक को एडवांस करने के लिए गठित किया गया है। ए आई फॉर भारत को open source language A I for Indian languages के लिए गठित किया गया था। इसका मकसद डिजिटल इंडिया भाषिनी मिशन के लक्ष्यों को पूरा करना है। गौरतलब है कि डिजिटल इंडिया भाषिनी मिशन के तहत देश के सभी नागरिकों को उनकी भाषाओं में सूचनाएं और सुविधाएं पहुंचाने का लक्ष्य रखता है। इसे Ministry of Electronics and Information Technology के नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन के तहत लागू किया जाएगा। आपको बता दें कि एआई में मशीनों को कुछ इस तरह से विकसित किया गया है ताकि वे लगभग इंसानों की तरह सोच समझ सकती हैं। हालांकि ह्यूमन ब्रेन की बराबरी अभी संभव नहीं हो सकी है।
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।